चेने क्विक गंस जिनकी जुस्तजू है पहली जीत अल्टिमेट खोकों में उसके लिए एक बहतरी शुरुआत करते वे दो अंक डाइब्स के तहत कमाएं दो अतरिक्त पॉइंट्स जो किये उन्होंने छे अंक वहां से आये और एक रॉनिंग टच आठ शून्य और अभी भ बाकिये चैने क्विक गंस दीबग माधा वभी भी फूरी तरह से काईड़त अतने काम में और फिर से अपील थी लेकिन नहीं नाटार करा दियेगे पावर प्ले में ड्रीम रन के बहर नस्दीग आ चुके है कुछी सेकेंड दूर है अब इपक माधा वा पाचुके है ड्र और उसके साथ साथ थोड़े फ्रेश भी हो गए थोड़ी ऊर्जा एक अत्रित कर लिए तीन मिनिट गुजारे शुरुवात की थी इस खो के जरीए जब प्रीतम फस गए थे अच्छा फेक लगाया था तेलुग योद्धास के अटैकर ने फिर अब थुत ने राम मोहन को जाएगे वापिस बेहत करीब आचुके हैं पाव प्ले में ड्रीम रण क्या हम एक फिर से देखेंगे वो काम जो चैनाइक कुछ ने किया था क्या वो कर पाएंगे एक पार फिर से जी आमिद पाटिल पर नज़र लखिए और इसलीं ड्रीम रन अर्जित कर लिया है वो भी पावर प्ले में पर पावर प्ले ने अपना काम किया है समय भी बित्वा दिया इस बैच से पॉइंट्स मिल गए और इसका मतलब यह है कि अब दो मिनिट तैतालिस सेकंड यानि कि आप कम से ज्यादा से ज्यादा केबल दो पॉइंट ड्रीम रन के अर्जित कर सकते हैं यह सीधे आये अपने कंदे को बिल्कुल भी निधार देखिया जैसे ही देखा कि दीपक जा रहे है एक और उसी दिशा में गए और ना सिर्फ दो अंक बल्कि एक रणिंग टच के साथ तीन अंक दिलाये और दीपक को वापस बेजा नर्साया दो इए अब शड़क हुआ पूरा चैना एक विक गंज ने आखिरकार अपनी रफतार दिखाई है ड्रीम रन के करीब आचुके है और पाचुके है अब एक और ड्रीम रन चैना एक विक गंज के लिए गबाल कर दिया है इस पे गंज दिखा दी अपनी कला अब दी में लिया पतला चैना एक विक गंज की पहनी जीत एक एसी टीम के खिलाफ जो अविता कल्टिमिट खोकों में हार ही नहीं थी लेकिन आज की इस डेट पर आज की इस दिनांख पर हार के मुझ से जीत निकाला है शेराइक विक गंज ने दो माच हारने के बाद इस प्रकार का प्रदर्शन